अस्सलाम वालेकुम, I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम देखने वाले हैं जो Upload File Size limit है उसको किस तरह से इंक्रीज़ करते हैं और कॉमन इश्यूज़ हमारे पास आ रहे होते हैं। Let's suppose अगर मैं यहाँ पे एक थीम जो है वो अपलोड करता हूँ और इसको इंस्टॉल करता हूँ तो ये मुझे कुछ टाइम के बाद एक एरर दिखा देगा कि आपका जो Upload File Size है वो बहुत ज़्यादा कम है, जबकि आपकी अपलोडेबल फ़ाइल उस फ़ाइल साइज़ से ज़्यादा है। तो इसका क्या मतलब हुआ? Let's say अगर मैं यहाँ पे देखूँ, तब तक ये अपलोड हो रहा है, ये फ़ाइल हमारी थर्टीन एम बी की है, राइट, thirteen point eight M B की। मैंने यहाँ पे इसको अपलोड किया है, ज़रा इसको अपलोड होने देते हैं और देखते हैं कि ये आगे क्या एरर देता है। तो ये फ़ाइल क्या था, थर्टीन पॉइंट एट एम बी का था। अगर मैं इसको नेक्स्ट टैब पे मीडिया के अंदर जाके ओपन करूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो मेरा मैक्सिमम फ़ाइल साइज़ अपलोड है वो टेन एम बी है। जस्ट मैं टेन एम बी तक की ही फ़ाइल अपलोड कर सकता हूँ। अब मैंने उससे ज़्यादा की फ़ाइल अपलोड की तो मुझे ये एरर नज़र आया। ओके, ये तो था एरर। अब इसका सोल्यूशन क्या है? यहाँ पे हमारे पास तीन चार सोल्यूशंस हैं जो मैंने यहाँ पे कंपाइल किए हैं आप लोगों के लिए। आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो तो है ये कि हम यहाँ पे आएँ अपने सी पैनल के अंदर और यहाँ पे हम सर्च करें पी एच पी और यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन नज़र आएगा multi P H P I N I editor. Okay, जैसे ही इसको हमने ओपन किया, यहाँ से हमने अपनी वेबसाइट सेलेक्ट करनी है, जो भी हमारी वेबसाइट है, तो ये लोड होगा और यहाँ पे देखिए हमारा ऑप्शन है Upload File Size. ठीक है, यहाँ पे टेन एम बी लिखा हुआ है, मैं इसको पाँच सौ बारह एम बी है, जितना भी आप करना चाहें कर सकते हैं। तो मैंने इसको जैसे ही अप्लाई किया, अब मैं अपनी वेबसाइट का जो है Upload File Size देखूँगा तो वो इंक्रीज़ हो चुका होगा। यहाँ पे देखें, अब मैं पाँच सौ बारह एम बी तक की फ़ाइल अपलोड कर सकता हूँ। पहला मेथड ये था। दूसरा मेथड ये है, सम टाइम आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता, आपके जो सी पैनल है उसके अंदर ये ऑप्शन नहीं मिलता, तो तब आपको क्या करना चाहिए, तब आपको क्या करना चाहिए, फ़ाइल मैनेजर के अंदर जाना चाहिए। ये आपका फ़ाइल मैनेजर है, इस फाइल मैनेजर को हमने ओपन किया, यहाँ पे हमारे पास एच टी डॉक्स या पब्लिक एच टी एम एल का फोल्डर मिलेगा जिसके अंदर आपकी सारी वेबसाइट्स मौजूद होती हैं। अब मेरी क्योंकि इसके अंदर एक ही वेबसाइट मौजूद है और यहाँ पे मौजूद है, तो यहाँ पे देखिए हमारे पास फाइल मौजूद है P H P dot I N I. इसको हमें क्या करना है, सिंपल एडिट करना है। एडिट करने के बाद इसको हमने इस तरह से एडिट कर लेना है। जैसे इसको एडिट करना है, यहाँ पे देखिए हमारे पास ये वैल्यूज़ नज़र आ रही हैं कि हमारे पास मेमोरी लिमिट है, पोस्ट मैक्स साइज़ क्या है, ठीक है, यहाँ पे अपलोड मैक्स फाइल साइज़ क्या है, इसको आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अगर ये आपको यहाँ पे नहीं नज़र आए तो ये कोड मैं आपको दे दूँगा। यहाँ पे देखें हमारे पास ये कोड है, इसको आपने कॉपी करना है और यहाँ पे क्या कर देना है, पेस्ट कर देना और इन वैल्यूज़ को चेंज कर लेना अपने अकॉर्डिंग, जितना भी आप सेट करना चाहें, राइट।
तो अभी क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे वो कोड मौजूद है तो मैं इस कोड को मिटा देता हूँ, ठीक है, और मैंने इसको सेव चेंज कर दिया। तो आपका जो file size, max file size है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। ओके, दो ऑप्शन हो गए। उसके बाद हम इसको क्लोज़ करते हैं और इसी के अंदर तीसरा ऑप्शन ये है, तीसरा मेथड ये है कि आप क्या करो, यहाँ पे आपको फ़ाइल मिलनी चाहिए dot H T x S. अगर वो फ़ाइल आपको यहाँ पे नज़र नहीं आ रही, वो फ़ाइल हिडन होती है, तो आप यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर आके और यहाँ पे शो हिडन फाइल्स पे क्लिक कर सकते हैं, तो प्रोबेबली आपको dot H T X S file नज़र आ जाएगी। तो यहाँ पे देखें हमें पर वो dot H T X S file नज़र आ गई। अगर आपके पास ये फ़ाइल नज़र नहीं आती तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से फ़ाइल क्रिएट कर सकते हैं इस तरह से एच टी एस एस और इसको क्रिएट कर देंगे। हमारे पास ऑलरेडी है तो हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करके इसको एडिट करेंगे सिंपल, और यहाँ पे एडिट करेंगे और हमारे पास ये कोड है यहाँ पे आ, ये वाला, ठीक है। इसको आपने इस तरह से कॉपी करना है और इसके बिल्कुल एंड के अंदर जाके यहाँ पे पेस्ट कर देना है, या बिल्कुल एंड पे, यहाँ पे बिल्कुल एंड पे, क्योंकि यहाँ पे भी ऑलरेडी देखें वही कोड सेम मौजूद है, तो मुझे ये कोड डालने की ज़रूरत नहीं है। और आप यहाँ से जो वैल्यूज़ हैं उनको चेंज कर सकते हैं, 512 की जगह आ, इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं one G B, two G B, जो भी आप चाहें, आ, तो आपका जो फाइल साइज़ है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। ये तीन मेथड्स हमने डिस्कस कर लिए। इसके बाद हमारे पास एक और ऑप्शन है, आप क्या कर सकते हैं, प्लगइन्स में जाते हैं और प्लगइन्स के अंदर जाने के बाद आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास एक प्लगइन है जिसका नाम है ये W P increase file size. अगर आप इसको सिंपल इस तरह से इंस्टॉल करेंगे, सिंपल इसको हमने इंस्टॉल करना है, एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट करने के बाद इसका ऑप्शन हमें यहाँ मीडिया के अंदर या कहीं पे मिल जाना चाहिए। यहाँ पे हमारे ऑप्शन मिल गया Upload File Size. इस पे जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो भी वैल्यू डालेंगे और सेव कर देंगे तो वो आपका क्या हो जाएगा, इंक्रीज़ हो जाएगा। सिंपल is that, ठीक है। ये मेथड I hope आपको समझ आए होंगे। लेकिन यहाँ पे एक और प्रॉब्लम है। अब मेरे पास एक और सी पैनल है, यहाँ पे हमारे पास विस्टा पैनल है जो कि फ्री का जो है होस्टिंग है। इसके अंदर अगर मैं सर्च करूँ पी एच पी तो देखें वो ऑप्शन हमें यहाँ पे नहीं मिल रहे जो कि हमें उस प्रीमियम होस्टिंग के अंदर मिल रहे थे। अब अगर इसका मैं यहाँ पे फ़ाइल साइज़ देखूँ तो इसका फ़ाइल साइज़ सिर्फ टेन एम बी है, टेन मेगाबाइट है। अगर मैं इसको इंक्रीज़ करने की कोशिश करूँ किसी भी मेथड से जो भी मैंने अभी आप लोगों से डिस्कस किए हैं, तो वो यहाँ पे वर्क नहीं कर रहे, क्योंकि होस्टिंग प्रोवाइडर जिन्होंने होस्टिंग प्रोवाइड की है उन्होंने इसको बहुत ज़्यादा कम कर दिया है, क्योंकि ये फ्री की होस्टिंग है या चीप होस्टिंग है। तो इस केस के अंदर आप क्या कर सकते हैं, अपनी होस्टिंग प्रोवाइडर की सपोर्ट पे कांटेक्ट कर सकते हैं और वो आपको इसके लिए इंक्रीज़ कर देंगे। अगर आपको रेप्यूटेड होस्टिंग चाहिए तो नीचे लिंक मैंने दिया हुआ है, आपको फ्री की होस्टिंग सॉरी पे प्रीमियम होस्टिंग बट उसके साथ जो डोमेन है वो फ्री मिल जाएगी। आ, नीचे लिंक मैंने अटैच किया हुआ है ब्लू होस्ट के साथ सिर्फ थर्टी फाइव डॉलर के अंदर कंप्लीट ईयर के लिए आपको डोमेन और होस्टिंग मिल जाएगी। आ, तो ये थे कुछ ऑप्शंस जिसके ज़रिए आप अपना मैक्स फ़ाइल साइज़ अपडेट कर सकते हैं। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. अल्लाह हाफिज़।